हाय फ्रेंड्स, आज हम करेले की खेती किस प्रकार की जाती है यहाँ देखने जा रहे हैं। तो आज मैं आपको आ, मिलवाने जा रहा हूँ। हमारे फ्रेंड है दर्शन सिंह जी बेदी, तो इनका यहाँ फार्म हाउस है जहाँ पर करेला, ककड़ी, सेमी और सभी प्रकार की फसलें उगाते हैं। तो मैं आपको आज इंफॉर्मेशन देना चाहूँ चाहूँगा। सर, ये जो करेले की बेल है तो इनकी जो सरिया है, जो ये बेड, इनके बीच का डिस्टेंस कितना रखे है?
ये पाँच फुट का डिस्टेंस है इसमें,
तो ये पाँच फुट का डिस्टेंस दो दो सरी में।
दो सरी में।
ओके। और ये जो सरी जो बना है, बेड बना है, तो ये करेले के जो बीजे डालते हो तो सिंगल सिंगल डालते हो कि दो दो डालते हो एक एक छेद में?
ये ये सिंगल सिंगल है,
सिंगल सिंगल। तो इन्हें दो पेड़ों के बीच का करेले के डिस्टेंस कितना रखते हैं आप फिर?
डेढ़ फुट।
डेढ़ फुट। डेढ़ फुट के इस पे। और करेले में वेराइटीज आती है क्या और से कोई?
वैरायटी जाती है ना ये ये वी एन आर की एक्सप्रेस है।
कौन कौन सी आती है सर आप फिर? वी एन आर की एक्सप्रेस। तो इसका साइज क्या होता है इसका लगभग यानी?
इसका साइज आपको दिखाता हूँ ना, ये बस इसका साइज है, ये ये साइज है इसका, छोटा साइज का है।
ओके, अच्छा अच्छा, छोटा साइज वाला।
हाँ, साइज का है।
ओके। तो सर मुझे ये बताइए, यहाँ लगाने के बाद में कितने दिन के बाद में यहाँ फ्लावरिंग यानी फूल देना चालू हो जाता है?
चौपन पचपन दिन के बाद चालू हो जाता है।
चौपन पचपन दिन के बाद में यहाँ चालू हो जाता है, फ्रूटिंग समझो, फल देना चालू हो जाता है।
हाँ,
तो चौपन दिन के बाद में यहाँ तैयार हो जाता है। तो उसके बाद में कि चौपन दिन के बाद कितने दिन यहाँ फसल देगा?
ये पैंतीस से चालीस दिन तक अच्छी फसल आती है, अच्छी फसल आती है।
पैंतीस से चालीस दिन तक अच्छी फसल देता है,
वैसे दो महीने तक भी चलेगा, मगर थोड़ी फिर कम कम होते जाएगा।
यानी आप दो महीने आप इसका फसल ले सकते हैं।
और दो से
तो सर मुझे ये बताइए कि भाई आ, इसका जो पर एकड़ी उत्पादन है एक एकड़ का, यहाँ लगभग कितना अंदाजे कितना आ जाता है उत्पादन?
और एकरी सौ कुंटल से लेके दो सौ कुंटल तक भी आता है, दो सौ कुंटल तक आ जाता अच्छी फसल है तो।
अच्छा, सौ से दो सौ क्विंटल तक आप अच्छी फसल पका सकते हैं।
मगर अभी इस बार क्या हो गया, इसमें थोड़ा वायरस आ गया है।
हाँ, तो सर इसका यानी मेन बीमारी यानी वायरस है।
ये वायरस है, ये बहुत कमजोर जात है।
तो वायरस अभी, तो सर मुझे ये बताइए, जैसे अच्छी फसल हो गई तो एक एकड़ में कितने लाख का उत्पादन पा सकते ज्यादा से ज्यादा?
ये पाँच लाख कम से कम हो जाते हैं
पांच लाख। कितने माह में? यानी लगभग पूरा लगाने से लेकर चार माह में आपको लगभग एक एकड़ में पांच लाख।
चार माह में लगाने,
तो पांच लाख में अगर आपने लागत भी लगाए तो कितना लाख खर्चा आ जाता है लगभग?
डेढ़ लाख रुपए, डेढ़ से दो लाख रुपए खर्च।
डेढ़ से दो लाख रुपए, यानी शुद्ध मुनाफा आप 2से3लाख रुपए छह माह में आप कमा सकते हैं।
पचास।
तो अब मुझे बताइए, यहाँ माइक्रो न्यूट्रिएंट्स वगैरह आप क्या देते हैं? स्प्रे करते हैं कि यहाँ ठिबक सिंचन के पाइप से छोड़ते हैं?
इसमें ड्रिप
ड्रिप इरिगेशन का इस्तेमाल किया है।
इससे भी करते हैं ड्रिप से भी और स्प्रे भी करते हैं।
अच्छा। स्प्रे भी करते हैं।
हम्म, है जैसे माइक्रो में अमोनियम है ये एमिनो एसिड है ह्यूमिक एसिड है हाँ स्प्रे हाँ और दूसरे कुछ आते हैं उसमें।
तो अच्छा। ह्यूमिक एसिड है, इसका स्प्रे करते हैं आप माइक्रोन्यूट्रिएंट्स करके। तो इस और दूसरे स्प्रे है मार्केट में तो इससे फ़ायदा क्या होता है? अमीनो एसिड है, जैसे आप माइक्रोन्यूट्रिएंट्स इस पे स्प्रे करते हैं, इससे फ़ायदा क्या है?
ये जो पत्ते पत्ते की जो ये प्रकाश संश्लेषण की क्रिया है वो सही होती है।
चमक। अच्छा फोटोसिंथेसिस हाँ प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया अच्छी तरीके से होती है।
हम्म, हम्म, हरा होता है।
इसका मतलब हरा होता है पत्ता। जब डार्क हरा होगा तो फोटोसिंथेसिस होगी, है ना?
और जितना पेड़ ज़मीन से खा खुराक लेता है उतनी खुराक वो
अच्छा अच्छा उतना फ़ूड बनाता है।
हाँ उतना फ़ूड जो भी फ़ूड लेता है सूर्य प्रकाश से भी लेता है वो।
अच्छा ज़मीन से वो लेता है। अच्छा फ़ूड, ओके।
हम्म,
यानी फ़ूड बनाने की प्रक्रिया यानी जम के होती है।
तेज हो जाता
अच्छा फिर ड्रिप इरिगेशन से आप क्या डालते हैं फिर इसमें? कौन कौन से न्यूट्रिएंट डालते हैं आप?
इसमें मोरोला पोटास यूरिया हाँ, तो वो यूरिया कम डालते हैं एकदम ही।
अच्छा यूरिया।
ऐसा पूरे फ़सल तक के ज़्यादा से ज़्यादा एकड़ पे पचास या सौ किलो के अंदर हो जाता है।
अच्छा अच्छा। अच्छा तो सर उसके बाद में जैसी ये ड्रिप इरिगेशन से आप जैसे पानी की बात है तो पानी तो रेनी सीज़न में जो बारिश का मौसम होता है उसमें तो देना नहीं भी दिए तो चल जाता है क्योंकि बारिश आती रहती है।
हम्म।
हाँ?
नहीं नहीं बारिश बारिश आती है मगर आप देखिए ये जो मल्चिंग फटी है अभी मगर फटी नहीं रहेंगी तो ये इतनी जगह से चाहिए रहेगा।
हाँ। अच्छा अच्छा। अच्छा।
यहाँ से पानी फिर अंदर ज़मीन में नहीं जाएगा ना उसका।
अच्छा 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 अच्छा।
ये अभी पुरानी फ़सल हो गई है।
अच्छा अच्छा हाँ हाँ। तो यानी मल, मल्चिंग रही है समझो झिल्ली तो बारिश में वहाँ पर पेड़ के पास में पानी नहीं जाएगा।
हाँ। पानी जाता नहीं है
इसलिए आपको रेनी सीज़न में भी यानी बारिश में भी ड्रिप इरिगेशन से पानी देना है पौधों को।
देना पड़ता कम लगता है लग
कम लगता है। तो कित बारिश के मौसम में कितने कितने दिन में इसको पानी देना पड़ता है और कितने घंटे?
एक दिन के आड़ एक दिन के बाद।
आ, एक दिन के बाद में देना है। तो कितने घंटे चलाना पड़ता है वो ज़मीन यानी आपको एक घंटा एक एक दिन के बाद में एक एक घंटा।
एक घंटा एक घंटे में हो जाता।
ये हो गया बारिश में। तो सर इसका बारिश में भी क्रॉप लेते हैं क्या? अभी जैसे बारिश निकलते जा रही है तो इसे कौन से मौसम में आपने लगाया था इसे?
ये सही मौसम तो वैसा बारिश के बाद का है।
अच्छा यानी सही आपको क्रॉप लेना है तो बारिश खत्म होने के बाद में अक्टूबर के बाद लगाना चाहिए?
और बात बीमारियाँ कब ज़्यादा होती है इसमें।
अच्छा अच्छा अच्छा।
जैसा अभी मार्च में अगर लगाए तो बीमारियाँ कम आती है।
अच्छा यानी आपका कहना है कि अगर से मार्च में लगाए ये फ़सल समझो करेला तो बीमारियाँ कम होती है। और बारिश में अगर से आप लेते हैं इसका क्रॉप जैसे जुलाई माह में जून माह में लगाते तो?
कम होती है। नहीं नहीं बीमार हो बीमारी आती है।
यानी रोग बहुत प्रमाण में होते हैं।
हम्म, हम्म। जैसा अभी भी तो ठंड में भी इसको प्रॉब्लम आता है।
तो
ठंड में नहीं तो ठंडी में फ़सल कम होती है ये वायरस ज़्यादा आता है।
अच्छा ठंडी में फ़सल कम होती है। अच्छा वायरस ज़्यादा है। तो वायरस कंट्रोल करने के लिए मेडिसिन नहीं है सर अभी कोई भी प्रकार का?
है ना?
कौन सा मेडिसिन वायरस कंट्रोल करने के लिए?
इसमें भूमि एग्रो का आता है वायरेक्स एच करके।
अच्छा
ये एक और कोई हर्बल है।
अच्छा।
आ, मार्केट में मिल जाते हैं बहुत
तो मार्केट में ऐसे बहुत सारे प्रोडक्ट है तो एग्रीकल्चर शॉपी वाले बता देते हैं कि इनके कंट्रोल के लिए कौन सा स्प्रे देना है और किस प्रमाण में यानी आपको उपलब्ध कराना है।
बता देते हैं। हम्म हम्म।
तो
और इसमें एक अच्छी दवा यह है, ये वायरोसोल करके एक दवा आती है।
हम्म, अच्छा।
वो अगर शुरू से अगर कंटिन्यू डोज पंद्रह पंद्रह दिन में देते गए तो ये ये बीमारी नहीं आती।
अच्छा।
मगर पिछले में जरा मैं बाहर चले गए,
कौन सी वाली बीमारी नहीं आती वायरोसोल मारने के बाद में पंद्रह पंद्रह दिन के बाद में?
ये ये बीमारी नहीं आती।
यानी पत्ते चुरमुड़ते नहीं ऐसे। ये ऐसे पत्ते जो चुरमुड़ गए इसका मतलब ये देखो ये ऐसा साइज़ हो गया इसका मतलब ये ट्विस्ट हो रहे पत्ते इसका मतलब ये बीमारी है इसका मतलब आपका कहना है।
नहीं नहीं नहीं। हाँ ये सफ़ेद मक्खी से बीमारी आती।
हाँ सफ़ेद मक्खी तो सर सफ़ेद मक्खी बताइए कितना बड़ा होता है सफ़ेद मक्खी?
सफ़ेद मक्खी भी एकदम छोटा रहता है, देखिए आपको ये पत्तों के नीचे आपको मिलेगा ये।
अच्छा अच्छा ये है हाँ हाँ ये है ये अच्छा अच्छा हाँ
एकदम ये सफ़ेद सफ़ेद रहता है। हम्म, हम्म। एक मिनट मैं आपको दिखाता हूँ।
हाँ
ये देखिए, ये छोटा सा मक्खी का ये दिख रहा है आपको यहाँ उंगली के पास, ये उड़ जाएगा ये।
अच्छा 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 हाँ अच्छा अच्छा हाँ हाँ अच्छा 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 हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल अच्छा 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 हाँ ये सफ़ेद एकदम मावा जैसी होता है लेकिन सफ़ेद होता है।
ऐसे बारीक बारीक रहती है ये। बहुत सबसे बड़ी दुश्मन है ये।
अच्छा अच्छा ये सफ़ेद तो ये सफ़ेद
पूरे हर फ़सल के लिए सबसे बड़ा दुश्मन है व्हाइट फ्लाई।
तो ये व्हाइट फ्लाई जो सफ़ेद मक्खी एकदम बारीक मावा जैसी होती है एकदम शक्कर से भी बहुत बारीक यानी होती है। तो ये क्या इफ़ेक्ट करती है इसको क्या करती है इसमें?
ये न, ये ये रस चूसने का काम करती है, जो नसें है ये पत्तों की नसों को खोखला कर देती है।
इसका रस चूसती चूसती है कि हाँ खोखला कर दिया यानी जो भी फ़ूड मटेरियल जो लेता है पौधा वहाँ खत्म कर देता है।
ये ये ऐसा होने के बाद क्या होता है, फिर इसका प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती नहीं है तो खाना नहीं ले पाता अपना, नहीं छीन लेती है।
अच्छा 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 अच्छा। यानी इसमें जो ताकत चाहिए वो छीन लेती है और उसके वजह से जो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया है फ़ूड बनाने की वो नहीं हो पाती और फ़सल आपकी डैमेज होती कंसिडर करो।
सूर्य प्रकाश की नहीं नहीं होती, बिल्कुल।
अच्छा अच्छा। तो सर अभी ये अभी कितना एकड़ में आपका पूरा प्लांट है अभी?
मेरा ये सवा एकड़ में है।
सवा एकड़ में। तो सर मुझे ये बताइए कोई भी क्रॉप आप जब लगाते कोई भी फ़सल वो डबल उसी को यानी प्लेन करके डबल क्रॉप उस पर लेते हैं कि दूसरा क्रॉप चेंज करते हैं आप?
ये ये तीसरी फ़सल है मेरी इसी जगह पे।
इसी जगह पे? अच्छा।
इसको धीरे धीरे एक साल होते चला अभी।
ऐसा।
पहला मैंने ककड़ी लिया था, उसके बाद तुरई लिया।
अच्छा। हाँ।
ये तीसरी फ़सल है मेरी करेले की।
करेले की यानी आपको फ़सल चेंज करना है। मैं वही पूछ रहा हूँ कि जैसे एक क्रॉप अगर ककड़ी के लिए तो डबल आप ककड़ी ना लगाइए।
हर बार चेंज करते हैं। नहीं नहीं,
दूसरा यानी फ़सल चेंज करना है आपको।
बिल्कुल
तो सर अगर फ़सल चेंज नहीं किया और वही फ़सल डबल लगाए तो नुकसान क्या होता है?
नुकसान ये होता है, कम होती है फ़सल।
कम होती है। और रोग वगैरह लगने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं क्या?
रोग रोग के चांसेस तो हंड्रेड परसेंट रहते हैं।
अच्छा अच्छा। तो सर अभी अच्छा।
अभी ये खत्म हो गई है, इसके बाद अभी ये ये झाड़ अभी पंद्रह बीस दिन में काट के फेंकना है इसको।
अच्छा अच्छा।
फिर ये सब मल्चिंग, ये जो मल्चिंग बिछी है इसको निकाल के पाइपलाइन हटा करके नांगरटी डबल से खत पानी डाल के तैयार करना पड़ेगा अभी।
हाँ हाँ। अच्छा। तो सर मुझे बताइए जैसी मल्चिंग आप करते हैं तो मल्चिंग करने के बाद में जो झिल्ली वगैरह बिछाते और दबाते हैं और तो ये कितने दिन चलती मल्चिंग अभी जो किए हैं?
हाँ, तीन फ़सल के लिए है ये।
तीन फ़सल के लिए यानी तीन फ़सल यानी डेढ़ वर्ष।
नहीं नहीं, ये नहीं नहीं, देखो करेले इसकी फ़सल जो है ककड़ी की, वो नब्बे से 120 दिन के अंदर खत्म हो जाती
हाँ एक फ़सल को तो छह महीना लगता है ना चार पाँच महीना लगभग। हाँ। अच्छा। यानी नब्बे का नब्बे से एक सौ बीस दिन यानी चार माह का क्रॉप है ज़्यादा ज़्यादा चार ज़्यादा ज़्यादा चार माह ककड़ी के लिए।
ज़्यादा से ज़्यादा 120 दिन में खाली हो जाता है प्लाट। हम्म, फिर उतने ही दिन लगते हैं अपने को तुरई के लिए।
अच्छा। करेला तुरई के लिए ओके।
उसके बाद फिर आप करेला लगाओ चाहे लौकी लगाओ।
यानी आपका कहना है कि साल में एक बार अगर से फिट किया आपने मल्चिंग तो इसका एक साल का उम्र ही है कंसिडर उसके बाद में आपको नांगरटी करने की है और फिर से आपको बेड बनाने का है और पाइपलाइन बिछाने की ये कहना है।
ज़मीन भी उतर जाती है ना उसमें।
ज़मीन भी उतर जाती है। तो सर मुझे बताइए, एक साल के लिए ज़मीन उतर जाती है, उसके बाद में आप जब बेड बनाते तो क्या बेड में आप बीच में गोबर खाद वगैरह डालते क्या?
बिल्कुल अभी इसमें एक एकड़ में कम से कम छः ट्राली, चार ट्राली गोबर खत डालना पड़ेगा।
तो गोबर खाद आप ऐसे पूरे मिट्टी में मिक्स कर देते कि कि बेड के बीच में से डालते हुए जाते हैं?
भुट्टे पूरा मिट्टी में मिक्स करते हैं अपन। नहीं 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 नहीं, बेड के बीच में से भी डालने वाले डालते हैं, पर अपने को सही उसका प्रोसीजर ये है कि वो उसको ऐसा ही बगराने का है।
नहीं। डालते क्या? यानी ऐसी बगरा दो और बाद में बेड तैयार करो, इसका मतलब आपका कहना है।
बाद में बेटर, क्योंकि जड़े तो पूरी अंदर चले जाती है, वो अपना खाना खुद खोज लेती है।
अच्छा। अच्छा लेकिन सर जैसी बेड बनाने के बाद में मैं देखा हूँ कहीं बेड बनाने के बाद में बेड के सेंटर से एक फीट गहरा करके लास्ट तक ऐसा उन्हें खद है?
देखा मैंने वो, पहले वो भी करते थे हम, पर वो सही नहीं लगा मेरे को।
आपके हिसाब से वो सही नहीं है।
सही इसलिए भी नहीं है, गोबर खत ज़रूर है, मगर साथ में बीमारी भी एक आती है उसमें, जो बीज वगैरह सही नहीं उगेगा, उसके अंदर के जो कुछ वायरस है, बीमारियाँ है।
हाँ। अच्छा गोबर खाद के साथ में बीमारियाँ भी लेके आता है गोबर खाद, इसलिए थोड़ा डेंजरस रहता है वो।
हाँ कुछ कुछ हाँ तो ऐसा नहीं है कि डेंजरस रहता है, क्योंकि वो सूखा हुआ नहीं रहा, कभी रहा, जैसे खाद के गड्ढे में जो बीज खाने वाले कीड़े रहते हैं, वो कीड़े भी रहते हैं उसमें।
अच्छा। अच्छा। यानी आपका जर्मिनेशन भी सीड का प्रॉपर नहीं हो सकता, ये डेंजरस रहता है।
नहीं होता उसमें हाँ कर
इसलिए एक साथ पूरे प्लॉट में डाल दो, नांगर चला दो, बखर वगैरह चला दो, उसके बाद में मट्टी को बारीक कर दो और उसके बाद में बेड बना दो, सूख भी जाता है।
और सूख भी जाता है फिर, बढ़िया सूख भी जाता है, फिर वो प्रॉब्लम भी खत्म हो जाता है।
तो इसमें रोग वगैरह लगने के चांसेस कम रहते हैं।
कम रहते हैं।
तो सर मेरे को बताओ, ये जैसे बाँस जो आपने गड़ाए है, ये ये कितने कितने फीट पे गड़ाए है अभी करेले के लिए? पाँच पाँच फीट लगभग?
ये दस फुट पे है ये।
दस फुट पे। अच्छा अच्छा। यानी हर बाँस बाम्बू जो है, यहाँ आपको दस दस फीट पे रो में गड़ाने का है।
बिल्कुल।
Okay okay. तो सर धन्यवाद, आपने हमें इतना बहुमूल्य समय भी दिया और बहुमूल्य जानकारी दी। लेकिन सर और एक जानकारी मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, जैसे यहाँ पर इंसेक्टिसाइड मारते हैं आप कीटनाशक, तो कीटनाशक में कौन कौन से कीटनाशक मारते हैं जैसे?
हम्म।
अब
एमिडा
अच्छा
एमिडा मारते ये बी एम वगैरह आता है दवा, बहुत सारी दवाएँ हैं।
अच्छा अच्छा, बहुत सारी इंसेक्टिसाइड है। तो मुझे बताइए कि इंसेक्टिसाइड मारने के बाद में कितने दिन इसका है फ़सल नहीं तोड़ना चाहिए?
कम से कम तीन दिन फ़सल नहीं तोड़ना चाहिए।
तीन दिन कम से कम मारने के बाद में।
कम से कम तीन दिन, और ज़्यादा से ज़्यादा नहीं मारे तो अच्छा है। ज़्यादा दवा मारने से, अभी इस पे दवा मारने के बाद में पूरा ये जहरीला बन जाएगा करेला, इसलिए अपन इसमें दवा नहीं मार रहे।
अच्छा, लेकिन मुझे ये बताइए सर, दवा नहीं मारोगे तो आपको फ़सल नहीं होगा ना?
ये अभी नहीं होगी तो चलेगा ना, कम से कम लोग तो नहीं, लोगों को तकलीफ तो नहीं होगी ना।
ओके ओके, धन्यवाद आप।
अपने फायदे के लिए मैं ये नहीं चाहता कि ये करेले को मैं अंदर में जहर चला जाए।
अच्छा अच्छा, तो सर इसमें बायो कोई ऐसी चीज होंगी ना जो जहरीली ना हो?
है ना बायो? नहीं नहीं, बायो भी मारते हैं ना, बायो तो आती बायो की में, बायो वाली मेडिसिन मारते हैं तो उससे पर थोड़ा सा कम असर आता है, मगर ज़्यादा गरज नहीं है दवा की।
मारते क्या? ओके अच्छा, कम असर आता है।
अपन भरमसाठ दवा मार के भी कोई बहुत बड़ा कमाल नहीं कर लेते।
अच्छा अच्छा,
जब अपने को मालूम है कि कंट्रोल होने वाला नहीं है तो उसको छोड़ दो अभी।
ओके अच्छा, अच्छा अच्छा।
ज़बरदस्ती दवा मार करके फिर उसको जहर फैला करके कोई फ़ायदा नहीं है ना।
ओके ओके, धन्यवाद सर, आपका हमने बहुमूल्य समय लिया और आपने बहुमूल्य इन्फॉर्मेशन दिया। तो दोस्तों यहाँ थे हमारे दर्शन सिंह बेजी बेदी, जिन्होंने अभी यानी ये फार्मिंग में यानी बहुत सारा यानी अपना डेवलपमेंट किया है। तो दोस्तों आपसे भी रिक्वेस्ट है कि आप ये देखिए, इस प्रकार का फॉलो कीजिए। Thank you.